मेरे रस के कमर।
वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या लिखा है कवि ने, तोड़ डाला फोड़ डाला।
बहुत ही शिद्दत से लिखा है भाई साहब, खराब राइटिंग में लिखा है लेकिन बहुत ही बढ़िया लिखा है।
ए, ये तुमने लिखा है?
हाँ भाई साहब, पच्चीस रुपये वाले पेन से लिखा है।
मेरे रस के कमर।
हाँ कौन सा?
ए, चोन चाटा पड़ेगा ना, ये वाला गाल दूसरे गाल पे जाके चिपक जाएगा। बेवकूफ समझो।
क्या हो गया भैया, क्या हो गया? काहे kavi smelan की गरिमा गिरावट है?
अरे कॉपीड गाना सुना रहे हैं यार।
त्रिवेदी जी कोई और सुना दीजिए।
हाँ लो भैया, दूसरा सुन लो दद्दा, दूसरा सुना देते हैं।
हाँ कोई और कोई और।
कौन दीवाना कहता है।
ये तुम्हारा है?
त्रिवेदी जी, त्रिवेदी जी पगला गए क्या?
काहे?
कोई अपना सुनाइए, तड़कता भड़कता।
हाँ लो लो लो, तड़कता भड़कता। हाँ बिल्कुल तड़कता भड़कता आ रहा है। Hello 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 hello, लो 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 लो, एक दो तीन, हेलो हेलो हेलो, लो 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 भैया।
ज्यादा माइक में ना घुसिए।
बंदर मामा पन पजामा।
अरे भगाओ इसको, दिमाग खराब कर।
हमको तो समझ नहीं आता, पता नहीं क्या करा इस कवि सम्मेलन में।
क्या हो यार?
मज्जा।
माफ कीजिए भाई लोग, आपको कष्ट हुआ। अगले कवि को बुलाने से पहले एक शायरी सुनाना चाहूंगा
स्वागत है स्वागत है।
कि आसमान में उड़ती चिड़ैया और जमीन पे रहते पशु।
क्या बात है क्या बात है।
आसमान में उड़ती चिड़ैया और जमीन पे रहते इनके जैसे पशु के वृक्षों में है जीवन, इसकी खोज की थी जगदीश चंद्र बसु ने। चलिए छोड़िए, समझ में नहीं आया होगा। अगले कवि का स्वागत कीजिए श्रीमान चप्पल लाल अग्निहोत्री। आइए जी चप्पल जी आइए।
चंदन लिखा है भाई साहब, कैसे पढ़ते हैं?
अच्छा।
आइए दीजिए। नमस्ते, मैं आज यहाँ।
अरे तुम वही हो ना जो नौ वाली गली में छत पे खड़े होके देख रहे थे, है ना? फिर हमने कहा था काहे किसे भगा रहे हो, है ना, है ना?
हाँ, मैं बचपन में निर्वस्त्र होकर पूरे गांव में घूमता था, तब से कविता पाठ कर रहा हूं। मजाक लग रहा है? मजाक लग रहा है तभी नीचे बैठे हो। वो एक समय था जब मेरे समक्ष गुप्ता जी हुआ करते थे। इन्होंने ही मेरा सहयोग किया, इन्हीं के सानिध्य में मैंने कविता पाठ करना सीखा है। और आज मैं गुप्ता जी को सहृदय धन्यवाद देना। गुप्ता जी मोबाइल रख दीजिए।
भाग नहीं जाएगा कहीं, आप ही के पास रहेगा, पता नहीं कहां कहां से। चलो कविता पढ़ते हैं। मेरी आज पत्नी से लड़ाई हो गई।
वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या डाल दिया कवि ने, क्या गजब सुनाया, जमीन हिला दी, मजा आ गया।
क्या मजा आ गया, कौन सा रस प्राप्त हो गया बताइए? नहीं, क्या मजा आ गया आपको पहली ही पंक्ति में ऐसा क्या नजर आ गया जो आपको लगता है कि हमने कह डाली, बताइए।
अरे वाह, हास्य के लिए।
कविताएं सिर्फ हास्य रस के लिए ही नहीं बनाई जाती हैं।
अरे छोड़िए उसको चप्पल जी। सॉरी गलती हो।
कुछ ज्यादा ही गलती हो रही है आपसे, देखे रहिएगा कहीं गलती का घड़ा भर ना जाए हमारे सामने।
अरे चलिए छोड़िए, कविता सुनाइए।
मेरी आज पत्नी से खराब हो गया मूड, खराब हो गया मूड। क्या सुना है बताइए? कविता सुनाने के लिए एक मूड बनाना पड़ता है, बंदे ने खराब कर दिया।
और सुनाओ यार, सुनाना हो तो घंटा भर से दिमाग खराब कर रहे हो।
मैं पागल। क्या हो गया? कुछ नहीं हुआ, आप मोबाइल चलाइए बस।
माफ कीजिए भाई लोग, आपको फिर से कष्ट हुआ।
अरे इतनी देर तक कष्टी तो हो रहा है, हो क्या रहा है? kavi smelan रखे हो, एक कविता सुनाने वाला ढंग का है नहीं। अगर हमने कष्ट दे दिया तो ये जमीन पर आके गिर पड़ोगे। दिमाग खराब करके रखे हो।
अरे माफ कीजिए माफ कीजिए। अगले कवि को बुलाने से पहले एक शायरी सुनाना चाहूंगा कि गाय हो के बंदर हो, सबका करो आदर।
वाह वाह वाह, क्या बात है,
के गाय हो के बंदर हो, सबका करो आदर। के पैर इतने ही फैलाओ जितनी लंबी चादर हो। क्या बताएं, इतनी अच्छी अच्छी शायरी सुना दे, कोनो रेस्पॉन्ड ही नहीं आता। चलिए अगले कवि का स्वागत कीजिए। वरिष्ठ कवि हैं श्री हरे बच्चन तिवारी जी।
कुछ भी बक बक नहीं करूंगा, सीधा कविता पर आता हूँ। हरी डाल पर बैठा हूँ, चुपड़ी रोटी खाता हूँ।
वाह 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 वाह, क्या बात है।
पहला पहला कवि देखा जो आज सच में कविता सुनाने आया। प्रणाम महाराज।
अरे सब गवार तो हम थोड़ी गवार, आगे सुनो।
पीछे ताश खेली जा रही।
अब कौन बेवकूफ आदमी है यार, तुम लोगों को थोड़ी देर रहा नहीं जाता। जितनी देर kavi smelan चल रहा है उतनी देर तुम जुआ ताश सट्टा सब कुछ खेल डालो आज।
हमारे ऊपर कहीं चिल्ला रहे हो, हम क्या लें का?
ए बेटा ए, ये हमारी कविता की पहली पंक्ति है।
फालतू में हमारी तरफ चिल्ला रहे हो।
Oh no! हाँ तो पीछे ताश खेली जा रही, ज्ञान की बातें पेली जा रही। अरे बेटा अभी तो कुछ नहीं, अभी आगे सुनो। हमने कहा पापा से, बेड ला दो मेरे लिए, मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए।
वाह वाह।
अरे और सुनो। खड़खड़ा पेड़ पर चढ़ गया जान जा रही, खड़खड़ा पेड़ पर चढ़ गया जान जा रही, पंखा मंच पे गिर गया एम्बुलेंस आ रही।
वाह वाह क्या बात है, तोड़ डाला फोड़ डाला।
अरे शांत रहो यार, बार बार वाह वाह कर रहे हो, क्या मजा आ गया? हाँ, ना कोई रस है ना कोई कविता है। हमको तो समझ में नहीं आता ऐसे लोग कवि कैसे बन जाते।
बेटा दिमाग चलाओगे तो समझ में आएगा, खाली मुंह चलाओगे तो कद्दू कुछ नहीं आएगा।
इनके पास दिमाग है ही नहीं। <laughs>
दिमाग नहीं का बच्चा, गोबर भरा का। अरे ऐसे लोगों के लिए हम एक शायरी सुनाते हैं। हाथ से कवि के रास्ता भैया कैसे बनाए जुड़ा, हाथ से कवि के रास्ता भैया कैसे बनाए जुड़ा, कविता समझ ना आई दिमाग में भरा का कूड़ा।